वीडियो नंबर 20 समष्टि अर्थशास्त्र का, और शुरू करने वाला हूँ मैं चैप्टर नंबर 5 सरकार, कार्य और विषय क्षेत्र, जिसमें हमारा पहला टॉपिक है सरकारी बजट के बारे में। सरकारी बजट क्या है, सरकारी बजट के अंग क्या क्या है, सरकारी बजट में कौन कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं, सरकारी बजट कितने प्रकार का होता है, ठीक है ना, बजट घाटे का भी हो सकता है या संतुलन हो सकता है, क्या होता है पूरा डिटेल में बताऊंगा आपको इस वीडियो में। जरूरत है आप लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो जानकारियाँ हैं वो मिस कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और वीडियो को पसंद आए, टॉपिक पसंद आए, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए सरकारी बजट के बारे में हम पढ़ते हैं। सरकारी बजट यानी कि बजट, बजट आप लोग जानते हैं ना क्या होता है। बजट बेसिकली हम कह जाते हैं जिसमें इनकम और एक्सपेंसेस यानी कि आय और व्यय का विवरण दिया होता है, उसी को बजट कहते हैं। बेसिकली जो बजट वर्ड है वो एक फ्रेंच शब्द वाटी से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है चमड़े का थैला या चमड़े का बटुआ। एक्चुअल में हुआ क्या था, विश्व में सबसे पहले फ्रांस में बजट पेश हुआ था और फ्रांस का जो वित्त मंत्री था, फाइनेंस मिनिस्टर, वो बजट को गुप्त रखने के लिए अपने चमड़े के थैला जब यूज करते उस थैले में रखकर वो बजट को लेके आए थे। तभी से उस चमड़े के थैले के नाम पर बजट इसका नाम पड़ गया, जिसमें आय और व्यय का पूरा विवरण दिया होता है एक साल का। सरकार के द्वारा एक साल में जितना भी सरकार की आय होती है या सरकार का जितना व्यय होता है, क्योंकि आगामी वर्ष का होता है तो ये सब कुछ क्या होता है, अनुमानित होता है। यानी कि आय और व्यय का अनुमानित विवरण जो कि एक लेखा वर्ष के दौरान किया जाएगा उसको हम क्या कहेंगे, बजट कहेंगे। तो बजट को अगर हम शब्दों में समझ सके, किताबी भाषा में समझ सके, तो ये कह सकते हैं एक ऐसा दस्तावेज जिसमें सरकार के वित्तीय वर्ष तक की अवधि के अनुमानित आयों और व्ययों का विवरण होता है। प्रोफेसर टेलर ने बताया था बजट के बारे में कि बजट सरकार की मास्टर वित्तीय योजना होती है। वित्तीय योजना मतलब अर्थव्यवस्था में किस प्रकार से वित्त को चलाया जाएगा, उसकी रूपरेखा क्या होगी, कहाँ से वित्त आएगा, कहाँ को जाएगा, इस पूरा का पूरा एक प्लान होता है। ये आगामी आय के अनुमानों तथा बजट वर्ष के प्रस्तावित व्ययों के अनुमान के साथ साथ प्रदान करता है। ये बताता है कि सरकार को कहाँ से आय की प्राप्ति होगी और किस किस प्रकार से वो व्यय किया जाएगा, ठीक है ना। यानी कि अगर सिंपल लैंग्वेज में समझे कि बजट क्या है, बजट सरकार के आय और व्यय जो कि दोनों कैसा होता है, अनुमानित होता है। क्यों? क्योंकि बजट होता है आगामी वर्ष का या आने वाले वित्तीय वर्ष का, ठीक है ना, जिसमें सरकार को कितना इनकम करना है, सरकार को कितना व्यय करना है, इसकी पूरी रूपरेखा तैयार की जाती है। उसी के अनुसार सरकार देश के विकास के लिए विभिन्न प्रकार की योजनाओं को बनाती हैं, विभिन्न प्रकार के कार्यों को सुचारू रूप से कराने चलाने का प्रयास करती है, जैसे विकास की या विकास की गति को पकड़ा जा सके। अब बजट का उद्देश्य क्या होता है, बजट क्यों बनाया जाता है सरकार के द्वारा, उसका मुख्य कारण क्या-क्या है। देश में आर्थिक विकास को प्रोत्साहन देना ताकि देश की जो वृद्धि हो, विकास की दर हो, वो वृद्धि हो। इसीलिए सरकार के द्वारा सार्वजनिक व्यय को बढ़ाया जाता है। ऐसे क्षेत्रों पर विशेष बल दिया जाता है जो अभी पिछड़ा है। गांव के विकास पर, खेती के विकास पर, अलग-अलग सेक्टर जो कि अभी धीमा पड़ा हुआ उसके विकास को प्रोत्साहन करने के लिए उनके लिए अलग से जो है धन का आवंटन करती है बजट के माध्यम से। सरकार बजट के माध्यम से पूरी अर्थव्यवस्था में या देश में क्षेत्रीय संतुलन बिठाने का प्रयास करती है। अगर कोई क्षेत्र कमजोर है तो वहाँ पर अतिरिक्त निवेश का प्लान तैयार किया जाता है और कहीं पर निवेश की आवश्यकता नहीं है तो वहाँ से फंड निकालने की तैयारी की जाती है। इसके अलावा बजट के थ्रू अर्थव्यवस्था में या नागरिकों के बीच आय और संपत्ति का पुनर्वितरण किया जाता है। कैसे? कर के माध्यम से। सरकार के द्वारा अगर गरीबों को ऊपर उठाना तो गरीबों को टैक्स से छूट दी जाती है, टैक्स फ्री कर दिया जाता है, या फिर जो अमीर होता है उस अमीरों पर टैक्स का स्लैब क्या कर दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है। देश में आर्थिक स्थिरता प्रदान करना, अगर महंगाई है, मंदे की स्थिति है तो इससे कैसे उभरा जा सके, इसका पूरा प्लान भी बजट के माध्यम से दर्शाया जाता है। साथ ही साथ बजट के माध्यम से रोजगार का सृजन पर बल दिया जाता है। बरका बजट के द्वारा ही अलग-अलग योजनाओं पर काम किया जाता है, चाहे निर्माण योजना हो या फिर ट्रेनिंग के लिए हो, कुछ भी हो जिससे रोजगार का सृजन हो जा सके। इससे बजट पर विशेष जो है ध्यान दिया जाता है, ठीक है ना। तो ये तो हम बात करते हैं बजट के। अब हमें पढ़ना है बजट के अंग के बारे में, यानी कि बजट के अंगों के बारे में। यूं कहें कि बजट के घटक, पार्ट्स, ठीक ना, कौन कौन से इसके भाग होते हैं। अगर बजट के अंग की अगर हम बात करें तो इसके दो पार्ट होते हैं, ठीक है ना। बजट की प्राप्तियां यानी कि रिसिप्ट्स एंड बजट के व्यय यानी कि एक्सपेंडिचर। अगर बजट के व्यय, प्राप्ति और व्यय को भी दो दो वर्गों में बांटा जाता है, ठीक है ना, कौन कौन से इसको समझना पड़ेगा। बजट प्राप्तियां दो प्रकार की होती हैं, एक है राजस्व प्राप्तियां और दूसरा है पूंजीगत प्राप्तियां, ठीक है ना। और उसी प्रकार से व्यय भी दो प्रकार से होगा, एक है आपका राजस्व व्यय और दूसरा है आपका पूंजीगत व्यय। तो इसको आप डिटेल से समझेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहला काम हम किसको लेते हैं, राजस्व प्राप्तियों को लेते हैं। राजस्व प्राप्तियां क्या है? राजस्व प्राप्तियां, दैट इज रेवेन्यू रिसिप्ट्स।
ठीक है ना। राजस्व प्राप्तियां आखिर है क्या, तो इसको थोड़ा सा समझिए कि राजस्व प्राप्तियां कैसी प्राप्तियां होती हैं। राजस्व प्राप्तियां सरकार की ऐसी प्राप्तियां होती है जिससे सरकार की कोई देयता, देयता का मतलब क्या होता है, लायबिलिटीज, ठीक है ना, उत्पन्न नहीं होती है, नंबर एक। और नंबर दो इसका कंडीशन है कि सरकार की परिसंपत्तियों में कोई कमी नहीं होती है, ठीक है ना। यानी कि राजस्व प्राप्तियां बेप्राप्त होती हैं जिन अगर उनको अगर प्राप्त करते हैं तो सरकार की कोई लायबिलिटी यानी कि कर्जा उधार वगैरह नहीं बढ़ता है। साथ ही ऐसी ही होती है जिसमें सरकार की संपत्तियों की बिक्री नहीं होती है, यानी कि संपत्तियों में कोई कमी नहीं होती है, उन्हें हम राजस्व प्राप्तियां कहते हैं। अब हम हमें पढ़ना है कि राजस्व प्राप्तियां कितने प्रकार की होती हैं, ठीक है ना। अगर हम राजस्व प्राप्तियों के प्रकार की बात करें तो यहाँ पर यह समझ में आएगा कि राजस्व प्राप्तियां दो प्रकार की होती हैं, ठीक है ना। एक है आपकी कर प्राप्तियां और दूसरी है गैर कर प्राप्तियां। कर प्राप्तियां यानी कि टैक्सेबल इनकम, टैक्स रिसिप्ट्स, और ये हो गया आपका नॉन टैक्स, जो बिना टैक्स के अलावा दूसरे क्षेत्रों से आती हैं, ठीक है ना। Tax receipts and non tax receipts. अब टैक्स रिसीप्ट्स, ठीक है ना, टैक्स रिसीप्ट्स में क्या होता है, टैक्स रिसीप्ट भी दो तरीके का होता है। एक होता है आपका प्रत्यक्ष कर और दूसरा होता है अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर को इंग्लिश में बोला जाता है डायरेक्ट टैक्स और अप्रत्यक्ष को बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। अब हमें सबसे पहले ये समझना होगा कि ये जो कर प्राप्ति यानी कि कर किसे कहते हैं, कर क्या है, तो समझिएगा कर क्या है। कर एक आवश्यक भुगतान होता है जो व्यक्तियों के द्वारा सरकार को दिया जाता है बिना किसी प्रतिफल की आशा से। मतलब सरकार ने किसी को ऊपर टैक्स लगाया गया है तो अगर वो पे करना है जिस व्यक्ति पर लगाया गया है उस व्यक्ति के द्वारा सरकार को पे करना, तो बदले में वो ये चाहे कि मुझे कुछ मिलेगा, ऐसा नहीं है। क्योंकि कर्ज एक आवश्यक भुगतान है जो सरकार को बिना किसी प्रतिफल के दिया जाता है।
अब कर दो प्रकार का होता है, एक है प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर अप्रत्यक्ष के बारे में आपको समझना होगा और इसके बारे में अगर डिटेल से समझना है एक अलग से वीडियो का डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक देख सकते हैं। सबसे पहले हम प्रत्यक्ष कर की बात करते हैं। प्रत्यक्ष कर ऐसे कर होते हैं जो जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है उसी व्यक्ति को ही भुगतान करना होता है, यानी कि ऐसे टैक्स को वो दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफर नहीं कर सकता है। जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या है? आयकर, इनकम टैक्स जिसको बोलते हैं, या फिर संपत्ति कर जिसको बोलते हैं, ठीक है ना, या फिर उपहार कर होता है। ये सब टैक्स जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है उसी को भरना होता है, वो इन टैक्सों को दूसरे व्यक्ति पर टाल नहीं सकता। जबकि इसके विपरीत जो दूसरा जो टैक्स है, यानी कि अप्रत्यक्ष टैक्स की अगर बात करें, इनडायरेक्ट टैक्स, ऐसे टैक्स होते हैं जो जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है वो भुगतान ना करके यहाँ पर इसका भुगतान कोई दूसरा व्यक्ति करता है, ठीक है ना। यानी कि जैसे हम बात करें से, वो कर, सेल्स टैक्स, यानी कि बिक्री कर। अब बिक्री कर तो बदल के क्या बन गया है? जीएसटी बन गया है। बिक्री कर की बात बेसिकली सरकार के द्वारा बिक्री कर किस पे लगाया जाता है? दुकानदारों पर, ठीक है ना। लेकिन दुकानदार खुद पे नहीं करते हैं। दुकानदार क्या करते हैं, जो कस्टमर होते हैं कस्टमर से वो पैसा वसूल करते हैं और फिर गवर्नमेंट को पे करते हैं, ठीक है ना। जैसे जीएसटी इस समय भारत का सबसे बड़ा जो है अप्रत्यक्ष कर होता है जीएसटी। आप, आप कहीं पर भी जाएंगे, मान लीजिए मूवी टिकट खरीदने जा रहे हैं, टिकट में देखिएगा नीचे दे रखा होगा सी जीएसटी या फिर और एस जीएसटी लिखा रहता है, तो ये अप्रत्यक्ष कर है, यानी कि ये एक्चुअली में जो सिनेमा हॉलों पर लगाया गया है लेकिन वो आपसे वसूल करके पे करते हैं। सीधी सी बात है, ऐसे टैक्स जिस पर लगाया जाता है वो खुद ना पे करके दूसरों से वसूल करके पे करता है, ऐसे टैक्स को हम अप्रत्यक्ष कर करते हैं। और वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा अप्रत्यक्ष कर कौन सा है? जीएसटी है। तो ये कर प्राप्तियां हो गई सरकार की। अलग, और सरकार को वर्तमान में सबसे ज़्यादा जो इनकम मिलती है इन्हीं टैक्स रिसिप्ट से मिलती है। इसके बाद दूसरा है गैर कर प्राप्तियां। गैर कर प्राप्तियां, ठीक है ना, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि गैर कर प्राप्तियां क्या है। गैर कर प्राप्तियां, ठीक है ना, गैर कर प्राप्तियां ऐसी प्राप्तियां होती हैं जो कर के अलावा दूसरे माध्यमों से प्राप्त होता है, ठीक है ना, दूसरे माध्यम से प्राप्त। अब ये दूसरे माध्यम कौन कौन सा होता है? जैसे जुर्माना हो गया, जैसे फीस हो गया, ठीक है ना, जैसे लाइसेंस फ़ीस हो गया, जैसे जब्तीकरण से पैसा आता है, तो ये अलग अलग प्रकार से सरकार के द्वारा पैसा जो है लिया जाता है। जब्तीकरण का मतलब होता है किसी की संपत्ति है, उसका कोई वारिस नहीं मिला, उसको सरकार ने जब्त कर लिया तो सरकार की इनकम हुई। कहीं पर किसी ने उधार लिया, उसका पैसा पेमेंट नहीं और सरकार ने उसकी संपत्ति को जब्त कर लिया। जुर्माना, जैसे रोड पे आप बिना हेलमेट के जाते हैं, उस पर आपका जुर्माना काट दिया जाता है तो वो सरकार को प्राप्त होता है। आप लाइसेंस बनाने जाते हैं, अलग अलग कई सरकारी काम होते हैं जिसके बदले में फीस लिया जाता है, ठीक है ना, ला, लाइसेंस फीस लिया जाता है, रजिस्ट्रेशन फीस लिया जाता है। ये सब कुछ जो है, इसके अलावा सरकार की जो दूसरी इनकम है वो किससे होती है? वो होती है सार्वजनिक कंपनियों से। सार्वजनिक कंपनियों का जो लाभ होता है वो भी सरकार को प्राप्त होता है, जो गैर कर के अंतर्गत आती हैं। तो ये प्राप्तियों के भाव हो गए। अब हम दूसरी प्राप्तियों की बात करें, नंबर टू, जिसको हम बोलते हैं पूंजीगत प्राप्तियां, that is capital receipts. Capital receipts. अब कैपिटल रिसिप्ट्स क्या है? कैपिटल कैपिटल रिसिप्ट्स ऐसी रिसिप्ट होती हैं जैसे सरकार की देयता बढ़ती है। सरकार की देयता का मतलब क्या होता है? लायबिलिटी, यानी कि दायित्व बढ़ती हैं, ठीक है ना। और दूसरा दूसरा कंडीशन है, इससे सरकार की परिसंपत्तियों में कमी होती है, ठीक है ना। अब यहाँ पर समझने की जरूरत है कैसे सरकार की देयता कम कैसे होती है। ये प्राप्तियां ऐसी प्राप्तियां होती है जहां पर सरकार जो है कर्ज लेकर या उधार लेकर प्राप्त करती हैं। परिसंपत्तियों की कमी तब होती है जब सरकार अपने एसेट्स को क्या कर देती है, बेच देती है, तब उनको पैसा मिलता है। जैसे सरकार ने मान लो अभी कुछ दिन पहले क्या किया, कई सरकारी कंपनियों के जो है शेयर बेच दिए, कंपनियों के शेयर बेच दिए तो बदले में सरकार को क्या प्राप्त हुआ, धन की प्राप्ति हुई, ठीक है ना, तो रिसिप्ट आया। लेकिन हुआ क्या, शेयर बेचने सरकार के जो एसेट्स है उसकी कमी हो गई। तो इस प्रकार की जो है प्राप्तियां जो है पूंजीगत प्राप्तियां होती हैं, जो कि तीन ग्रुप में बांट सकते हैं। सबसे पहले सरकार की जो प्राप्तियां होती हैं, ऋणों की वसूली। सबसे पहले सरकार ने कहीं पर किसी को लोन दिया हुआ है, वो लोन का पैसा वापस आ गया है, तो इससे क्या होता है, सरकार के सरकार ने लोन दिया है किसी दूसरे को, तो सरकार के एसेट्स कम हो क्योंकि वापस आ गया। नंबर टू, सरकार ने ऋण लिया है या फिर उधार लिया किसी दूसरे देश से, ठीक है ना, मनी बैंक से लिया हुआ है, ठीक है ना, तो वो उससे सरकार के कर्ज बढ़ता है। और तीसरा होता है जो अभी मैंने बताया क्या कि सार्वजनिक उद्यमों का विनिवेश, सार्वजनिक उद्योगों का विनिवेश किया जाता है, उसके द्वारा भी सरकार को प्राप्तियों प्राप्तियां होती है, पैसा मिलता है। तो ये हो गया सरकार की पूंजीगत प्राप्तियां। अब सरकार की पूंजीगत प्राप्तियों के बाद हम पढ़ेंगे सरकार की व्ययों के बारे में। व्यय भी दो प्रकार होता है, एक होता है राजस्व व्यय और दूसरा होता है पूंजीगत व्यय। व्यय का मतलब समझते हैं ना क्या होता है, व्यय का मतलब क्या होता है, खर्चे। सरकार पैसे कहाँ कहाँ खर्च करती है इसके बारे में आपको समझना है व्यय के बारे में। तो पॉइंट टू पॉइंट समझते हैं। नंबर एक, सबसे पहले किसको, राजस्व व्यय को समझ लेते हैं, दैट इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ठीक है ना। सरकार के कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जिससे, ऐसे खर्चे जिससे सरकार की देयता कम नहीं होती है, यानी कि ऐसे खर्चे खर्च तो हो गया लेकिन लायबिलिटी कम नहीं हुई, ना ही सरकार की परिसंपत्तियों में वृद्धि होती है, ठीक है ना, परिसंपत्तियों में वृद्धि नहीं होती है और ना ही देयता कम होती है। अब इस प्रकार के जो सरकार के द्वारा खर्चे किए जाते हैं वो राजस्व खर्चे होते हैं। जैसे कौन कौन से खर्चे होंगे ऐसे खर्चे में, जैसे सरकार ने सरकारी कर्मचारियों को क्या दे दी, सैलरी दे दी, ठीक है ना, या फिर रोड बनवा दिए, रोड कंस्ट्रक्शन करा दिए, ठीक है ना, ये सब हो गया। इसके अलावा जो है सरकार ने रक्षा सामग्रियों पर व्यय किया, सरकार ने ब्याज का भुगतान कर दिया, सरकार ने अलग अलग क्षेत्रों को, लोगों को आर्थिक सहायता दी। आर्थिक सहायता का मतलब क्या है, जैसे सरकार के द्वारा सब्सिडीज दी जाती है, सरकार के द्वारा पेंशन दिया जाता है, सरकार के द्वारा स्कॉलरशिप यानी कि वजीफा दिया जाता है, तो ये सब सरकार के खर्चों में आता है। इसके अलावा सरकार का इन इनकम का बहुत ज़्यादा पार्ट सरकारी कर्मचारियों की सैलरी पर खर्चा होता है, ठीक है ना। उसके अलावा सरकार के द्वारा शिक्षा पर खर्च किया जाता है, सरकार के द्वारा स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च किया जाता है। तो ये सब खर्चे जो है सरकार के होते हैं रेवेन्यू, क्योंकि इससे सरकार को किसी प्रकार की जो है परिसंपत्तियां नहीं बनती है, ना ही कोई कर्जा वगैरह इससे कम होता है, ये नॉर्मल खर्चे होते हैं। लेकिन इसके बाद जो दूसरा नंबर का जो खर्चा होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, पूंजीगत व्यय, दैट इज कैपिटल एक्सपेंडिचर.
कैपिटल एक्सपेंडिचर, अब ये ऐसे एक्सपेंडिचर होते हैं जो इसका उल्टा होता है राजस्व का, यानी कि ऐसे एक्सपेंडिचर जिससे सरकार, जिसको करने से सरकार की देयता क्या होती है, कम हो जाती है, यानी कि पेमेंट कर दिया, सरकार के जो कर्जा है वो खत्म हो गया, या फिर क्या हो जाएगा, सरकार की परिसंपत्तियों में वृद्धि होगी, ठीक है ना। तो ऐसी संपत्ति, ऐसे व्यय को हम पूंजीगत व्यय कहते हैं। अब जैसे इसमें कौन कौन सा हो गया, जैसे सरकार ने क्या किया, ऋणों का भुगतान कर दिया, कहीं से लोन लिया था तो उसका पेमेंट कर दिया, ऋणों का भुगतान कर दिया, या सरकार ने जो है सार्वजनिक कंपनी खोल ली, ठीक है ना। सरकार ने क्या किया, कहीं पर सरकारी फैक्ट्री लगा ली, ठीक है ना। तो ये सरकार की परिसंपत्तियों में वृद्धि होती है सबसे। सरकार ने क्या किया, युद्ध सामग्रियां खरीद ली, युद्ध सामग्रियां खरीद ली मतलब सरकार ने क्या किया, लड़ाकू जेट खरीदे, जैसे राफेल खरीदे, ये भी सरकार की पूंजीगत व्यय ही कहते हैं, कहलाते हैं। तो इस प्रकार से सरकार के अलग-अलग से इनकम होती है, सरकार के अलग-अलग से व्यय होते हैं, ठीक है ना। अब ये तो हो गया आपके बजट के अंग। अब हमें पढ़ना है बजट के प्रकार, सबसे इंपॉर्टेंट बजट के प्रकार, टाइप्स ऑफ बजट कितने प्रकार के होते हैं। अगर हम बजट के प्रकार की बात करें तो बजट को दो प्रकार में बांटा जाता है। एक है आपका संतुलित बजट और दूसरा होता है असंतुलित budget, that is balance budget and unbalance budget. संतुलित बजट क्या होता है, सबसे पहले संतुलित बजट के बारे में पढ़ लीजिए। संतुलित बजट ऐसे बजट होते हैं जहां सरकार के व्यय उसके आय के बराबर होते हैं, यानी कि जितना सरकार की प्राप्तियां हैं उतने ही सरकार के व्यय होते हैं। जब दोनों आय और व्यय बराबर होता है, ऐसे बजट को हम क्या करेंगे, संतुलित बजट कहते हैं। अब दूसरा है असंतुलित बजट। असंतुलित बजट दो प्रकार का होता है। ऐसा बजट जहां पर सरकार के आय और व्यय बराबर नहीं होता है उसको असंतुलित बजट कहते हैं। और असंतुलित बजट भी दो प्रकार का होता है। एक है आपका बचत का बजट और दूसरा है आपका घाटे का बजट, ठीक है ना। बचत का बजट और घाटे का बजट। अब बचत का बजट क्या होता है, बचत का बजट ऐसा बजट होता है जहां सरकार की आय ज्यादा होती है सरकार के व्यय से, यानी कि यहाँ पर सरकार का बचत होता है। क्यों? आय से हम क्या कर देते हैं, व्यय को घटा देते हैं।
ठीक है ना। बेसिकली ऐसा बजट बहुत ही कम देश या फिर ना के बराबर बनाया जाता है, क्योंकि इससे सरकार की अर्थव्यवस्था, देश की अर्थव्यवस्था धीमी पड़ जाती है। दूसरा है घाटे का बजट। घाटे का बजट क्या होता है? घाटे का बजट ऐसा बजट होता है जहां पर सरकार के आय कम होते हैं और सरकार के व्यय ज़्यादा होती हैं। यानी कि यहाँ पर क्या होता है, घाटा होता है। इसलिए घाटा होता है क्योंकि व्यय ज़्यादा होता है और आय कम होता है। जैसे कि मैक्सिमम जो है जितने विकासशील देश है सब, और इसमें भारत का बजट भी हमेशा कैसा होता है, घाटे का बजट होता है। इससे अर्थव्यवस्था को जितनी पैसे की प्राप्ति होती है उससे ज़्यादा पैसा इधर उधर से लोन लेके, उधार लेके लगाया जाता है ताकि रोजगार में, उत्पादन में वृद्धि हो सके। तो ये दो प्रकार के बजट, तीन प्रकार के बेसिकली बजट होता है, संतुलित बजट, बचत का बजट और घाटे का बजट। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है, जो घाटे का बजट होता है, जो घाटा होता है सरकार का, वो कितने प्रकार का होता है, ठीक है ना, यानी कि बजट घाटा जिसको हम कहते हैं, बजट घाटा ये कितने प्रकार का होता है, ठीक है ना। बजट घाटे की अगर हम बात करते हैं, बजट घाटा ऐसा घाटा होता है जहां पर सरकार की जो है बजट प्राप्तियां सरकार के बजट व्यय से क्या होती हैं, कम होती हैं। यानी कि यहाँ पर व्यय ज़्यादा होते हैं, प्राप्तियां ज़्यादा होती हैं। और बजट घाटा जो है तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक राजस्व घाटा, नंबर दो राजकोषीय घाटा और नंबर तीन प्राथमिक घाटा। राजस्व घाटा को क्या बोला जाता है, इसको रेवेन्यू डेफिसिट, ठीक है ना। राजकोषीय घाटे को बोला जाता है फिस्कल डेफिसिट और प्राथमिक घाटे को बोला जाता है प्राइमरी डेफिसिट। क्लियर? तो तीन प्रकार का घाटा है, तो जल्दी जल्दी हम इसको भी समझ लेते हैं। सबसे पहला है राजस्व घाटा। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, क्योंकि ये राजस्व घाटा है तो इसमें केवल और केवल राजस्व मदें ही ली जाती हैं। राजस्व घाटा ऐसा घाटा होता है जहां पर सरकार के जो राजस्व व्यय होते हैं वो ज़्यादा होते हैं, किससे, राजस्व व्यय से। इसका मतलब ये हुआ कि राजस्व घाटा ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, राजस्व घाटा बराबर हो जाएगा आपका राजस्व व्यय माइनस राजस्व आय, सॉरी आय, ठीक है ना। राजस्व व्यय से हम क्या कहते हैं, राजस्व आय को अगर घटा देते हैं तो जो बैलेंस बचता है उसको राजस्व घाटा कहते हैं। यहाँ पर किसी भी तरीके से सरकार की पूंजीगत मदें जो है शामिल नहीं होती हैं। राजस्व घाटे की हम बात करेंगे। नंबर दो राजकोषीय घाटा।
राजकोषीय घाटा दैट इज फिस्कल, सबसे इंपॉर्टेंट है ये वाला फिस्कल डेफिसिट। अब राजकोषीय घाटा क्या होता है? इस राजकोषीय घाटे के अंदर सरकार के सारे व्यय, ठीक है ना, सरकार के सारे व्यय इसमें शामिल हो जाएंगे राजकोषीय घाटे के अंतर्गत। चाहे वो जैसे क्या होता है, कुल व्यय, कुल व्यय मतलब राजस्व प्लस पूंजीगत, दोनों व्यय शामिल करते हैं। ये ज्यादा होता है किससे, कुल प्राप्तियां यानी कि कुल आय। अब इसमें भी सब कुछ शामिल होता है, चाहे वो राजस्व प्लस पूंजीगत, लेकिन ध्यान में ये रखना है इसमें किसको छोड़ दिया जाता है, उधार को छोड़कर। उधार को छोड़कर जो उधार लिया जाता है उसको इस घाटे में सम्मिलित नहीं किया जाता है। दैट मीन्स अगर हम इसके फार्मूले की बात करें सही से कि राजकोषीय घाटा क्या होता है, राजकोषीय घाटा क्या होता है, कुल व्यय और कुल आय का अंतर होता है जिसमें से उधार को सम्मिलित नहीं किया जाता है। दैट मीन्स राजकोषीय घाटा बराबर होता है सरकार के कुल व्यय माइनस सरकार के कुल आय, किसको छोड़कर, उधार प्राप्तियों को छोड़कर, उधार प्राप्तियों को छोड़कर उधार को शामिल नहीं किया जाता है। ये होता है राजकोषीय घाटा। और नंबर तीन सबसे लास्ट में, ठीक है ना, आता है कौन सा, प्राथमिक घाटा। प्राथमिक घाटा हम तभी ज्ञात कर सकते हैं जब हमें राजकोषीय घाटा मिल प्राप्त हो जाए, क्योंकि प्राथमिक घाटे का मतलब होता है जो हमारे पास राजकोषीय घाटा होता है उसमें से ये देखा जाता है कि राजकोषीय घाटे का कितना भाग हमने ब्याज भुगतान के लिए देना है। तो राजकोषीय घाटे में से ब्याज भुगतान को माइनस कर देते हैं, उसके बाद जो नेट बचेगा उसी को हम प्राथमिक घाटा कहते हैं। Thank you.